नमस्कार बच्चों, और्बिट स्मात स्कुल में आप सभी का स्वागत है। कक्सा साथ विसाई हिंदी, इसमें हम पहला चित्रपाट पढ़ चुके हैं, चित्र के संग संग। उसमें बच्चों हमने पहले चित्र का अवलोकन कर दिया है। पहला चित्र हम समझ चुके हैं, कि साइकल की दुकान वाला साइकल के टायर में पंप से हवा भर रहा होता है। और उसी के आसपास कौन सी क्रियाएं होती हैं, ये सब हम पहले चित्र में देख चुके हैं. अभी बच्चों हम जो ये चित्र देख रहे हैं, ये हमारा डूसरा चित्र है. इसमें साइकिल की तायर में हवा भरते-भरते तायर फट जाता है. और उसके बाद क्या क्या होता है उसी के बारे में हम इस चित्र में देखेंगे कि साइकिल का तायर फटने से कौन-कौन सी क्रियाएं अचानक से हो जाती है देखो बच्चों पहले हम देखते हैं ये जो आदमी है वो साइकिल के तायर में पंप से हवा बर रहा होता है तभी साइकिल का तायर फट जाता है और उसे ये साइकिल की डुकान वाला जो साइकिल के तायर में हवा बर रहा होता है वो गिर जाता है जमीन पर और उसके बाजू में ये जो गुबबारे वाला जा रहा होता है उसके भी गुबबारे छूट जाते हैं और आकास में उड़ जाते हैं और ये भी घबरा जाता है और इसके पीछे ये जो कुजडिन है कुजडिन यानि सबजी बेचने वाली सबजी बेचने के लिए जा रही होती है उसके सर पर टोकरी है जिसमें सबजीयां भरी है जैसे ही साइकिल का टायर फटा है तो इसकी आवाज से डर कर कुजडिन की टोकरी जमीन पर गीर जाती है और सबजीयां भी सारी गीर जाती है और देखो बच्चो यहां पे जो यह मोची बैठा हुआ है रास्ते पे वो भी तायर फटने की आवाज से डर जाता है और रास्ते पर चला जाता है और उसका सामान भी इधर उधर रास्ते पे चला जाता है और देखो बच्चो यहाँ पे डुकान के डंडे पे जो तोटा बैथा होता है वो भी साइकिल का तायर फटने की आवाज से डर कर उड़ जाता है और बच्चो जो यहाँ पे कुटा है जो लेटा हुआ ठागले चित्र में वह भी तायर फटने की आवाज सुनकर डर कर लेटा हुआ जाग कर भाग कर भागने लगता है इधर उधर जाने लगता है देखो बच्चो इस चित्र में टायर फटने से यह सब होटा है साइकिल वाला आदमी गिर जाता है सबजी वाले की सबजियां भी गिर जाती है गुबबारे वाले के गुबबारे उड़ जाते हैं मोची रास्ते पे आजाता है कुटा भागने लगता है और देखो बच्च तक्रा जाते हैं, हां? उनको कोई नुकसा नहीं होटा है, लेकिन रिक्सा वाला गलत धंग से रास्ता पार कर रहा होटा है, इसलिए बाईक से तक्रा जाता है, और सब डूसरी चीजे वैसी ही हैं, जैसी पहले चित्र में थी, लेकिन इन सब बातों में थोड़ा परिवर्तन होटा है इस तरह बच्चों हमने ये डोनों चित्र अच्छी तरह चित्र अवलोकन कर लिये याने कि चित्र में क्या क्या हो रहा है उसको बहुत ध्यान से हमने देख लिया है तो बच्चों आपड़े आ चित्रनों अवलोकन गुजराती मां जोई लई ये तो बाड़को पेल जे साइकलनी डुकान वाडो साइकलना तायर माहवा भरी रहियो हतो पंप वडे तो तरत ज साइकलनु तायर फाटी जाई छे अने टेना आवाज थी जे साइकलनी डुकान वाडो छे ते जमीन पर पड़ी जाई छे अने सागभाजी वाडी जे सागभाजी वेचवा जती हती एनी सागभाजी पन जमीन पर पड़ी जाई छे अनी जे फुग्गा वालो फुग्गा वेचवा जतो हतो तेना फुग्गा पन तायर ना आवाज साम्बडी ने छुटी जाई छे अने उड़ी जाई छे अने जे मोची रस्तानी बाजुमा बैठेलो हतो एपन गभराईने रस्ता पर आवी जाई छे अने एनो सामान पन विखेराई जाई छे जे कुत्रो अहिया आराम करतो हतो एपन जागीने भगवा मांडे छे टो साइकल नू तायर फाटवा थी आ बदी घटनाओ ठाई छे अने रस्ता पर एक मोटर साइकल वाडो अने रिक्सा जे खोटा तरिका थी खोटी रीते रस्तो क्रोस करती हती ए साई बाई मोटर साइकल वाडा साथे अठड़ावानी तैयारीमा छे अने आप ओपट पन तायर फाटवाना अवाज थी बैठो हतो अईया डंडा पर ते उड़ी जाई छे तो बच्चों हमने देखा कि इस चित्र में तायर फाटने की जेव घटना होटी है उसी के साथ साथ पूरे चित्र में ये सब और क्रियाएं भी होटी है जिसे हम को याद रखना है तो बच्चों हम इस चित्र के आधार से उसके आधार से नीचे के प्रस्न कोई उटर देख लेते हैं पहला प्रस्न है तायर फटने पर क्या क्या हुआ तो बच्चों हमने देखा कि तायर फटने पर साइकिल की तायर में जो हवा भर रहा होता है वो आद जमीन पर गिर जाता है गुबारे वाले के गुबारे छूट जाते हैं और हवा में उड़ने लगते हैं और कुजदीन की टोकरी जमीन पर गिर जाती है और सबजियां भी जमीन पर गिर जाती है ये मोची घबरा कर रास्ते पर आ जाता है और उसका सामान भी इधर उदर हो ज दंडे पे जो टोटा बेठा हुआ है वो भी उड़ जाता है तो ये सब क्रियाएं टायर फटने पर होती हैं दूसरा प्रस्ता है बच्चों हमारे पास कि टायर के अलावा फटने वाली चीजों के नाम बताएं तो टायर के अलावा फटने वाली चीजें होती हैं फुटबॉ वॉलीबॉल ये सब भी टायर की तरह फटती है तीसरा प्रस्ण है रिक्से वाला बाईक से क्यों टकराया अभी बच्चों इसका जवाब हम देखेंगे कि रिक्सा वाला बाईक से क्यों टकराता है क्योंकि बाईक वाला जा रहा होता है और रिक्सा वाला गलट तरीके से रि रास्ता बदलना चाहता है इसी लिए गलत धं से रास्ता बदलने के कारण रिक्से वाला बाइक से तकरा जाता है तायर फटने का प्रभाव किन किन पर नहीं पड़ा अब देखो बच्चों हमने चीत्र में देखा कि ये जो पेडो हैं ये जो मकानों हैं ये सब ऐसे हैं यो पीछे कारे जा रही है वो भी वैसी ही है तो पेडो, कारो, रिक्सा और मोटर साइकल पे टायर फटने का प्रभाव नहीं पड़ा मोची क्यों रास्ते पर आ गया? अगला प्रस्न है मोची रास्ते पर क्यों आ गया? क्योंकि मोची टायर फटने की आवाज से घबरा गया और वह रास्ते पर आ गया और इसका सामान भी रास्ते पर आ गया तो बच्चों हम इसमें लिख सकते हैं कि मोची तायर फटने की आवाज से घबरा गया और रास्टे पे आ गया तो बच्चों ये में सवाल PDF द्वारा आपको भीजती हूँ आपको उसके सवाल अपने नॉट्बुक में लिखने हैं और इस चित्र में क्या क्या हुआ वो भी अच्छी तरह से याद रखना है ओके बच्चों